हर हर महादेव। वर्ष 2019 का सावन मास जो है वह 17 जुलाई से प्रारंभ हो रहा है। सावन मास विशेष रूप से भगवान शिव को समर्पित होता है। भगवान भोलेनाथ औढरदानी के ऊपर विशेष रूप से जलाभिषेक का विशेष महत्व है। सावन महीने में भगवान शिव को जल का अभिषेक, दुग्ध का अभिषेक के साथ साथ कांवरियों का भी विशेष महत्व है। कांवर लेकर के लोग गंगा, जमुना, सरस्वती अलग अलग नदियों से जल लेकर के आते हैं और भगवान भोलेनाथ को चढ़ाते हैं। भगवान भोलेनाथ का सबसे ज़्यादा प्रिय गंगा जल है और इसके बाद बिलपत्र है। बिलपत्र चढ़ाने की भी विशेष महत्ता है। बिलपत्र को पलट कर चढ़ाने से भगवान शिव शीघ्र अतिशीघ्र प्रसन्न होते हैं। सावन मास में ज़्यादा से ज़्यादा ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का मंत्र का जप करें। यह भगवान शिव का पंचाक्षरी मंत्र है, विशेष लाभ की प्राप्ति होती है। जो रोगी हैं, जो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, वह भगवान भोलेनाथ का महामृत्युंजय का मंत्र का जप करें, उनको विशेष लाभ की प्राप्ति होती है। महामृत्युंजय मंत्र इस प्रकार है। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टि वर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मोक्षीय मामृतात् भूर्भुवः स्वरो जुंशः ह्रौं ओं। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टि वर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मोक्षीय मामृतात्। भगवान भोलेनाथ का यह महामृत्युंजय मंत्र व्यक्ति को मृत्यु से बचाता है, आरोग्य शक्ति को प्राप्त कराता है, दीर्घायु शक्ति को प्राप्त कराता है। भगवान भोलेनाथ पर सावन महीने में पूरे सावन भगवान भोलेनाथ को, भगवान शिव को आप जलाभिषेक करें, गंगा जल समर्पित करें, विशेष रूप से भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं। सावन महीने में रुद्राभिषेक की भी विशेष महत्ता कही गई है। रुद्राभिषेक विशेष ज्ञानी पंडितों से, विद्वान पंडितों से आप अपने घर पर रुद्राभिषेक कराएं या फिर आप खुद रुद्री पाठ का विशेष रूप से पाठ करें तो विशेष रूप से भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं। द्वादश ज्योतिर्लिंगों में श्रावण महीने में विशेष रूप से जलाभिषेक का भी विशेष महत्व है। आमतौर से देखा गया है कि बाबा बैद्यनाथ धाम झारखंड में, बाबा विश्वनाथ धाम उत्तर प्रदेश में विशेष रूप से यहाँ पर भगवान भोलेनाथ को जल चढ़ाया जाता है। बाबा बासुकीनाथ झारखंड में हैं, उनको भी विशेष रूप से जलाभिषेक किया जाता है। कांवरियों का यह एक महीने का उत्सव जो है वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें भगवान भोलेनाथ को लोग भांग, धतूरा, बिलपत्र इस तरह का विशेष आँख का फूल चढ़ाते हैं, जिससे भगवान भोलेनाथ शीघ्र प्रसन्न होते हैं।